हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? फाइनली आज हम जिस मूवी का रिव्यू करेंगे ये मूवी काफी ट्रेंड कर रही है। हाँ दोस्तों, आपके चहेते Rajpal Yadav भैया आपके नहीं हमारे भी चहेते हैं, क्योंकि इनका मेम्स इतना वायरल होता है ना, बिल्कुल देखने लायक होता है। भैया Rajpal Yadav ने एक बात साबित कर दी है कि वो अगर हंसा हंसा कर आपके पेट में दर्द कर सकते हैं तो वो रुला रुला कर भी आपके आंखें नम कर सकते हैं। एब्सोल्युटली। और इस चीज का प्रमाण उनकी फिल्म काम चालू में है। सच्ची घटना पर आधारित ये फिल्म आपको बहुत ही मामूली सी चीजों पर विचार करने के लिए मजबूर कर देगी। तो फिलहाल बिना लहसुन प्याज छीले चलते हम अपने मुद्दे पे। भैया बात करें अगर कहानी, लोग बात करें अगर कहानी की, एक छोटे से परिवार की एक कहानी है जिसमें माता पिता और उनकी बेटी है, जिसे वो एक बहुत ही बड़ी क्रिकेटर बनाना चाहते हैं। लेकिन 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 भैया माता पिता का ये सपना खराब होता है। उनके जीवन में आए एक गड्ढे से ये असलियत में हुआ सड़क एक हादसा है जो इस परिवार की नियति पूरी तरह से बदल देता है। हमारे देश में आतंकवादी हमलों से ज्यादा लोग सड़क पर हुए गड्ढों से मारे जाते हैं। फिल्म ऐसी ही एक सच्ची घटना पर दर्शाती है जिनके साथ वाकई में सड़क के एक गड्ढे की वजह से ये हादसा हुआ था। उनका असली नाम मनोज पटेल है और ये कहानी उनकी और उनके परिवार की है। तो हाँ भाई, भाई लोग, आप लोगों के मन में ये क्वेश्चन तो जरूर होगा कि भैया फिल्म देखने में कैसी होगी। देखो काम चालू है फिलहाल किसी भी बड़ी बजट और ज्यादा प्रमोशन वाली फिल्म से लाख गुना बेहतर है ये फिल्म। आपको एक पिता बेटी के अनोखे रिश्ते का एहसास दिलाती है। इसके साथ ही आपको ये सोचने पर मजबूर कर देती है कि सड़क हादसों में जान गंवाने वाले लोगों को इंसाफ कब, कैसे और कहां मिलता है, मिलता है भी या नहीं। फिल्म के कुछ सीन आपको थोड़े खींचे हुए लग सकते हैं, लेकिन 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 वो सीन्स इमोशन से इतने भरपूर है कि वो आपको झकझोर कर रख देंगे। जब फिल्म खत्म होगी तो आपकी आंखें भरी हुई होंगी और आपके दिमाग में होंगे कि अनगिनत सवाल। हालांकि जिस सोशल activities पर यह फिल्म आधारित है उनके संघर्षों को थोड़ा और बेहतर तरीके से दिखाया जा सकता था ताकि इस राष्ट्रीय चिंता के मुद्दे पर रोशनी डाल पाते। लोग बात करें अगर एक्टिंग की, इस फिल्म में Rajpal Yadav हैं जो मनोज पाटिल का किरदार निभा रहे हैं। साथ ही उनकी पत्नी का किरदार किया है जिया मानिक ने और इन दोनों की बेटी का रोल किया है चाइल्ड आर्टिस्ट कुरांगी नागराज ने। आपको घंटों तक हंसाने वाले Rajpal Yadav इस बार अपनी इस फिल्म से आपको रुला जाएंगे और आप यही सोचेंगे कि क्या ये वही Rajpal Yadav हैं जो अक्सर इस स्क्रीन पर कॉमेडी रोल में दिखाई देते हैं। जिया मानिक को जितना रोल मिला है उन्होंने बखूबी निभाया है। इसके साथ ही कुरांगी नागराज की एक्टिंग भी काफी शानदार है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट करने की कृपया करें। लहसुन प्याज छिलके। तो हाँ दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।